गुड आप्टरनून फ्रेंट्स वेलकम टूम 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 लेके अलटा दोस्तों आज किस वीडियों लोग जैसे सेजल 2022 ऑनलाइन फोर्म के बारे में डिसकस करेंगे बहुत से स्टुरेंट्स के मेसेज आ रहे हैं कि सर रेजिस्टेशन हो गया है प सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो चली स्टार्ट करते हैं आप इस वीडियो के इंट तक बने रहेंगे अध्यान से के पॉइंट को समयने का प्रियास करेंगे प्रेंट्स आपको बताती कि जैसे सीजल 2022 ऑनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म जब आप करेंगे डैस बोड को जब आप ऊपिन करेंगे तो जो ओल्ड स्टुडेंट्स हैं वह अपना प्रिबियास रिस्टेसन नंबर डालेंगेijd और उनको वही भी करना ह। यानि आपको पूरा application form को फिलब करना होगा जो old students है और जो new students है उनको भी यानि कि दोनों को application form को पूरी तरह से फिलब करना होगा बस अंतर यही है कि जो old students है जो पहले form को फिलब किया है उनको previous registration number देना होगा और उनका payments नहीं लएगा याद रखेंगे फ्रेंट्स वहीं आपको बता दें कि जो new students है new candidates है वह राइस्टेशन करने के 24 आवर के बाद यानि कि 24 घंटे के बाद आप payment कर सकते हैं और payment करने के 24 आवर के बाद यानि कि जब आप payment करेंगे उसके 24 घंटे के बाद आप photo और signature को upload कर सकते हैं फोटो जो होगा वह 20 से 50 के बीके बीच में होना चाहिए और signature 10 से 20 के बीके बीच में होना चाहिए याद रखेंगे और फ्रेंट्स वहीं आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा जो questions पुछे गया थे payment से related कि sir payment तो done हो गया है लेकिन payment जो है वह done हो गया है लेकिन this point नहीं कर अगर आप payments कर लिये हैं और उसके 24 hour के बाद भी अगर आपका dashboard नहीं open हो रहा है फोटो और signature रोला तो आप क्या करेंगे इसके बारे में discuss करेंगे तो चली start करते हैं फ्रेंट्स आपको बता दे कि जिस email id से आपको एक email करना होगा जिसका payment जो है वह done हो गया है 24 hour से भी ज् खुल रहा है यानि कि फोटो और signature का dashboard नहीं खुल रहा है उनके लिए प्रोसेस है आपको बता दे कि सबसे पले आपको email खुलना है email खुलने के बाद आपको क्या करना है क्लिक करना है क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर एक symbol नज़रा रहा होगा इस symbol पर आपको क्लिक करना उस पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर अटेज करेंगे अपना जो payment slip है उसको आप यहां अटेज करेंगे और आपको बता दे कि फ्रोम जो यहां नज़रा रहा है इसमें आप अपना email ID डालेंगे जिस email ID से आप application form फिल अप कर रहे हैं वही email ID होना चाहिए और इसके अल अखंड-underscore-sse-radifmail.com आपको लिखना है और subject में आपको लिखना है my payment is done but not respond on other options अब चलिए next बात करते हैं आपको बता दे कि compose mail है जहां compose mail है वहां आपको क्या लिखना है आपको लिखना है hello sir my payment is done but not respond on other options my SBI reference number आपका जो SBI reference number जो payment slip में सबसे उपर होगा वहां आपको यहां लिखना है इसके बाद आपको application number आपको यहां लिखना है इसके बाद आपको category लिखना है अब सबसे बड़ा question से यहां पूछे जा रहे है कि sir category में क्या लिखे आपको बता दे कि category में आप अपना exam का नाम लिखेंगे यानि कि JGG LCC 2021 लिखेंगे यहां पर category में और my name में आप अपना नाम capital में लिख देंगे यानि कि पूरा full नाम लिखेंगे capital में अपना याद रखेंगे next और most important point जो आपको ध्यान में रखने आप अपना payment slip को वस अटेच करेंगे आप इस tab पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के इतजार करना है कम से कम एक घंटे का आपको इतजार करना है और आप एक से डेट घंटे वेट करने के बाद जब फिर से login करेंगे तो आपका payment success फुलो जाएगा और next tab खुल जाएगा जहां पर फोटो और signature अप्लोड करके declaration समिट करते हुए आप application का जो print out है उसे आप सानी है आप नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं तो चलिए अभी के लिए बस इता ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बहुत पुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत